बॉर्णिंग गुड आफ्टरनोन एंड गुड इवनिंग स्टुडेंट्स वेलकम टो भारत हुमिनिटीज क्लासे एंटीस्सी का डेली डोस आज हम अपने जो हिस्ट्री के प्रिविएस यह कोश्चन से उस सिरीज को आगे बढ़ाते हैं और कोश्चन नमर 71 से स्टाट करते एहं कोश्चन नमर 71 इस मोहन जोद्रो सरस्वती सिंदू सिविलाइजीशन इस डिसकावर्ड बाइड देगी मोहन जोद्रो जो सिविलाइजीशन सबता है वो किसके द्वारा डिसकावर्ड की गई तो आप का आंसर होगा आजडी बनर जी रखाल दास बनर जी नेक्स्ट चंदर सेकर आजाद का जनम कहां हुआ था तो आंसर होगा मध्य परदेश क्विट इंडिया मुव्मेंट भारत छोडो आंदोलन 8 अगस्त 1942 में मोहंद दास करमचन गांधी जी के द्वारा चलाए गया था तो ऑप्शन नम्बर डी आपका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा नेक्सक्राइव तो यह उता सेप्टेमर 1925 अदी विज़े दसमी के दिन रस्स का गठन हुआ था पूरण सवराज्य की मांग जो प्रस्ताव था वो पारित कौन से सेशन में हुआ तो लहर सेशन 1929 जिसके प्रेज़ेंट कौन थे? पंडित जोहरलाल नहरू और यह डिसाइड किया गया कि 26 जनवरी 1930 को पर्थम जो आपका सवराज्य दीवस है या पूरण सवराज्य दीवस है या कंप्लेट इंडिपेंडेंस दे है वो सेलिब्रेट किया जाए गा नेक्स्ट कोशन है विच अफ फॉलोईंग आंसर ओप्ष एक नैंटीन नैंटीन नॉन कोपरेशन मुवमेंट नॉन कोपरेशन मुवमेंट नैंटीन ट्वंटी साइमन कमिशन 1928 फर्स्ट राउंटेबल कॉन्फेंस 1930 तो यह क्रोनोलोजिकल ओडर ओप्षन नमर्ड आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाए गा नेक्स्ट को मातमा गांधी रिटर्ण तो इंडिया फ्रम साउथ अफरिका तो यह लोटे थे 9 जनवरी 1915 9th of Gen 1915 मातमा गांधी रिटर्ण फ्रम साउथ अफरिका तो इंडिया नेक्स्ट कोशन इस विच वन फॉलॉइंस स्टेक्मेंस नॉट राजा राम मोहन रोय वस आ किंग इस फॉ भय किली तॉ तॉ टाउन प्लेनिंग ओफ दा मातम एकननीक थे गई उसके मिल की तॉशेंच, फिर अफ्लेक आपर अफिया प्लेक आप सर्हिंग प्लेक एकांधी जो ड़ो से टाउन सरश्वती विज्युम सरश्वती विज्युम सी अफ्षन नेक्स गॉशन है नेंग देटी शाइग § 1946, after first Anglo-Sikh war, पहला जो Anglo-Sikh war था, उसके बाद जो treaty हुई थी 1846 के अंदर, वो थी treaty of Lahore, treaty of Lahore, next question, who established डाल खालसा, तो ये आपका आजाएगा, खालसा पंत की स्थापना किस ने की थी, गुरु गोविन सिंग जी, तो the option is your right answer, next question है, which of the following is not the national party, देखिए, भारती जनता पार्ट जो 1980 में वनी थी, ध्यान से सुनिये, ये एक national political party है, इंडियन national congress, जो 28 दिसमर 1885 में वनी थी, ये भी national political party है, भाउजन समाज पार्टी, जिसके स्थापना, 1984 में एक आसी राम के द्वारा की गई, ये भी आपके एक national political party है, लेकिन शिरोमनी अकाली दल, आपके एक छित्रिय party है, एक state political party है, जो पंजाब state के अंदर है, next question is, the state of India, where the जलिया वाला भाग is situated, तो आपका आंसर हो जाएगा पंजाब, जलिया वाला भाग जो मस्केर था ही, आपका कब हुआ था, 13 अप्रेल 1919 को हुआ था, next question is, the year of the partition of Bengal was, तो बंगाल का जो partition हुआ था, 1905 में हुआ था, option number B, your right answer, by Lord Karjan, next question है, when was the publication of Bengal Gazette initiated, देखे, Bengal Gazette का जो publication निकाला था, वो 1780 में निकाला था, by James Augustus Hickey, next question number 90, consider the following points, मात्मा गांधी started Salt March with its 78 confidential volunteer, बिलकुल सही है, 12 मार्च 1930 को यह यात्रा साबरमती से शुरू होती है, जिसके अंदर, 78 उनके confidential volunteer थे, वो गांधी जी के साथ थे, मात्मा गांधी violated the salt law at Dandy, Dandy तक ठीक है, लेकिन on April, तो यहाँ 26 आएगा, 6th of April 1930, तो केवल first जो है, वो statement true है, second British rule was founded in India, आपका answer आजाएगा, battle of policy which took place on 23rd of June 1757, between नवाब सिराजु दोला, बंगाल के नवाब जो थे, और किसके बीच में Robert Clive के बीच में हुआ था, इस युद के पस्चार, भारत के अंदर, British rule की क्या रखे गई थे, नहीं रखी गई थे, next question है, who composed, आनन्द मट, आनन्द किसने compose किया, बंकिम चंदर चटोपा द्याए, next question है, hearing about this incident, महात्मा गांधी called a hold to the non-cooperation moment, name the incident, उस घटना का नाम बताइए, जिसके बाद महात्मा गांधी ने non-cooperation moment को क्या कर दिया था, cold off कर दिया था, तो वो थी चोरी-चोरा incident, जो फरवरी 1922 के अंदर, गोरकपुर डि तो आज इसके अंदर 22 पुलिस कर्मी जिंदा जला कर मार दिये गए थे, next question, name the vicerai of India during civil disobedience moment, answer, काफी आसान है, काफी बार आचुक है, Lord Irvin Gandhi, Irvin pact को आप ध्यान रखेंगे, तो आराम से आपको समझ में आ जाएगा, कि civil disobedience moment के दोरान भारत के जो vicerai थे, वो कौन थे, Lord Irvin थ next question, in which year did Gandhi ji relaunch civil disobedience moment, मात्मा गांधी ने civil disobedience moment को relaunch कब किया, तो यह किया था, 1932 में, क्यों किया था, आपको ध्यान से सुनना, चाहिए, देखे, 1931 के अंदर, Gandhi ji went to London to participate in the second roundtable conference, okay, but negotiate नहीं पन पाया, वापे, गांधी जी निराश होकर भारत लोटे, तो उन्होंने देखा कि Congress के जितने भी important आपके leaders थे, वो अभी भी जेल में थे, that was the reason, Gandhi ji relaunched the CDM movement again in 1932, next question is, who wrote about the injustice of the caste system in his गुलामगिरी, देखे, गुलामगिरी किसकी रचना है, जोती बाफुले, option number 3 is your right answer, काफी बार NTSC में पू अरानी लक्षमी भाई is situated at, तो आपका answer होगा वरानसी, next question, who among the following were the ones to bring a printing press in India, भारत के अंदर printing press कोन ले कराये थे, पॉर्तिग्यूज, answer क्या होजागा, C option is your right answer, next question, who was the leader, 1857 revolt in लखनाव, तो बेगम हजरत महल was the leader of 1857 revolt in लखनाव, next question is, what was Komagata Maru, देखे, Komagata Maru एक Japanese ship था, ध्यान चे सुनलीजिये, Komagata Maru was a ship carrying 370 passengers that was going from Singapore to Canada, but was turned back by the Canadian authorities in the year 1914, तो Komagata Maru क्या था, एक Japanese ship था, यह आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है, Dear students, today we discuss important previous year questions of history, you have to watch this video and learn these important question answer, like this video and subscribe Bharat Humanities Classes, Jai Hind, Jai Bharat